जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। अकाउंटिंग गुरु में बेटा आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं आपका चैप्टर नंबर टू। और चैप्टर नंबर टू की अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर टू है क्या आपका Accounting Principal, ठीक है, जिसे हम लेखांकन का सिद्धांत भी कहते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जो भी आप आगे चल के करोगे, चाहे आप वो जर्नल एंट्री करो, चाहे आप उसे लेज़र करो, या trial, trading, PL, balance sheet, या जो भी आप करोगे आगे चल के, उन सब का बेस आपको यहीं पे मिलेगा। आपको ये पता चलेगा कि हम जो जर्नल एंट्री करते हैं या हम जो बैलेंस शीट बनाते हैं या जो भी हम कॉन्सेप्ट अप्लाई करते हैं उसका क्या प्रिंसिपल है और किस प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग उसको किया जाता है। चाहे आप कोई भी डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर रहे हो, चाहे आप इनकम को डेबिट साइड लिख रहे हो, चाहे आप इन एक्सपेंस सॉरी चाहे आप इनकम को क्रेडिट साइड लिख रहे हो या एक्सपेंस को डेबिट साइड लिख रहे हो, तो क्यों लिख रहे हो, वो सारी जानकारी आपको इसी चैप्टर में मिलेगी और जिसका नाम क्या है आपका Accounting Principal. ठीक है बेटा, तो सारी चीज़ें बहुत ध्यान से आपको समझनी है और अगर आपने इस चैप्टर को समझ लिया तो आगे चल के आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, इस बात की मेरी गारंटी है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग अपनी क्लास को आगे कंटिन्यू करते हैं। चैप्टर का नाम आप लोग लिख लीजिए Accounting Principal या कॉन्सेप्ट, Accounting Principal या कॉन्सेप्ट। अगर कॉन्सेप्ट लिखा है तो भी वो प्रिंसिपल ही माना जाएगा, या प्रिंसिपल लिखा है तो भी वो कॉन्सेप्ट ही माना जाएगा। क्लियर हो गया बेटा जी? तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो देखिए, जब भी, भी आप Accounting Principal की बात करेंगे तो ये कुछ प्रिंसिपल आपके सामने देखने को मिल रहा होगा आप लोगों को। सबसे पहला है आपका अक्रूअल प्रिंसिपल, फिर consistency principle, economic entity principle, going concern principle, materiality principle, reliability principle, time period principle, conservative principle, cost principle, full disclosure principle, matching principle, monetary unit principle, revenue reorganisation principle. तो ये जो आपके प्रिंसिपल हैं ये बेसिक प्रिंसिपल हैं, ठीक है। इनके अलावा भी कई सारे प्रिंसिपल हैं, ऐसा ना आप सोचिएगा कि सिर्फ इतने ही प्रिंसिपल हैं, इसके अलावा भी प्रिंसिपल हैं। लेकिन जब बेसिक प्रिंसिपल की बात की जाएगी तो इन बेसिक प्रिंसिपल में इन सबको क्या किया जाएगा, आपका शामिल किया जाएगा। तो आपको करना क्या है कि आप लोग नोट्स तो बना ही रहे हो, तो आपको जैसा है आप अपने हिसाब से इसको डायग्राम के रूप में इसको बना सकते हैं। ठीक है भैया, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले प्रिंसिपल को और समझने का प्रयास करते हैं। और उससे पहले हम समझते हैं कि ये प्रिंसिपल या कॉन्सेप्ट है क्या। ठीक है, ये प्रिंसिपल या कॉन्सेप्ट है क्या। देखिए, सबसे पहला हेडिंग आप लोग लिख लीजिए, बिना आ, आ, मतलब को समझे आप, हम किसी भी प्रिंसिपल को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिए कि ये जो आपका प्रिंसिपल है या जो आपका ये कॉन्सेप्ट है ये एक्चुअल में कहता क्या है और इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, ठीक है। हेडिंग डालिए, एक मिनट, चलिए आइए देखते हैं। तो सबसे पहला आपका है what do you accounting concept means, यानी अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट या अकाउंटिंग प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है, आप इसे कैसे समझते हैं। अपने इंडिया की जब भी, भी हम बात करते हैं तो इंडिया में आपको अच्छे से पता है कि डबल एंट्री कॉन्सेप्ट चलता है। डबल एंट्री कॉन्सेप्ट का मतलब क्या होता है कि जो भी आप ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करेंगे आप उसे दो साइड में रिकॉर्ड करेंगे, एक आपका डेबिट साइड होगा और एक आपका क्या होगा, क्रेडिट साइड होगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये जो डेबिट है या जो क्रेडिट है इसका ओरिजिन क्या है, ये डेबिट और क्रेडिट आया कहाँ से है, इसको अभी हम कुछ देर में समझेंगे। उससे पहले इस कॉन्सेप्ट के मीनिंग को समझते हैं, ठीक है। लिखा है in India there are the several rule, in India there are the several rule which need to be follow while walking और driving on the road to be enable the smooth flow of a traffic. Similarly, there the accounting rule that an accountant should follow while recording the business transaction or recording the account. They may be termed as the accounting concept. Hence, it can be said that. इस पैराग्राफ का मतलब क्या है? इस पैराग्राफ का मतलब क्या है कि जैसे आप रोड पे जब चलते हो तो रोड पे चलने के लिए ट्रैफिक रूल को फॉलो किया गया है ताकि अच्छे से गाड़ियाँ चल सकें। ठीक उसी प्रकार जब एक अकाउंटेंट अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करता है, अब ट्रांजैक्शन क्या होता है ये हमने आपको प्रीवियस क्लास में यानी चैप्टर नंबर वन में आपको बताया था, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि सेलर और परचेजर के बीच का जो रिलेशन होता है वो आपका क्या कहलाता है, ट्रांजैक्शन कहलाता है। तो उसी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए भी तो रूल और रेगुलेशन होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए। यानी आप ये भी कह सकते हो कि principle means rule and regulation. आप ये भी तो कह सकते हो कि प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है आपका, रूल एंड रेगुलेशन।
नियम और कानून जिसकी सहायता से हम अपने बुक्स ऑफ Account को क्या करते हैं, प्रिपेयर करते हैं। और अगर ये नियम और कानून ना हो तो क्या लगता है कि आपने जो सोचा है क्या उसके हिसाब से रिजल्ट आ पाएगा? आंसर है नहीं सर। कारण क्या है? देखिए, जो नियम और कानून होता है, जो रूल और रेगुलेशन होता है, वो सबके लिए यूनिवर्सल होता है। यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है कि सबके लिए एक समान होता है। आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हो, चाहे आप सोल प्रोप्राइटर हो, चाहे आप पार्टनरशिप हो, चाहे आप कंपनी हो, या चाहे आप नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, सबके लिए रूल सेम होगा। और जब रूल सबके लिए सेम होगा तो सीधी सी बात है रिजल्ट भी तो एक जैसा ही तो आएगा। रिजल्ट का भी कॉन्सेप्ट क्या है, एक जैसा ही तो आएगा। भाई आप आगे देखो, इसमें क्या लिखा है, in terms of the accounting refers to the, शब्द देखिए क्या लिखा है, बेसिक रूल। दूसरा पॉइंट क्या है, अजम्पशंस। तीसरा क्या कहता है, प्रिंसिपल। यहाँ पे तीन शब्द को एक्सप्लेन किया गया है। पहला शब्द क्या है आपका, बेसिक रूल। पहला शब्द क्या है आपका, बेसिक रूल। दूसरा क्या है, अजम्पशन। और तीसरा क्या है आपका, प्रिंसिपल। तीनों का जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो सेम ही है, लेकिन तीनों की जो मीनिंग है वो अलग-अलग है। भाई बेसिक रूल का मतलब क्या होता है, सामान्य नियम। अजम्पशंस का मतलब क्या होता है? अजम्पशंस का मतलब होता है, एक बात बताइए, जैसे अजम्पशन का मतलब क्या होता है, अनुमान लगाना ना। भाई जैसे अगर हम एक छोटे से एग्जांपल से आपको समझाते हैं, जैसे मान लीजिए मुझे प्रोविज़न फॉर डेटर बनाना है। मुझे क्या बनाना है, प्रोविज़न फॉर डेटर बनाना है। अब कुछ बच्चों को तो समझ ही नहीं आ रहा होगा कि सर ये प्रोविज़न फॉर डेटर शब्द क्या है। भाई डेटर का मतलब क्या होता है? डेटर का मतलब होता है देनदारी। मतलब आपको समझाने के लिए मैं एक डायग्राम लेकर चलता हूं। जैसे आपको पता होगा जब हम सेल की बात करते हैं तो सेल आप दो तरीके से करते हो, एक आप कैश सेल करते हो और एक आप क्या करते हो, क्रेडिट सेल करते हो। ठीक, जब आप कैश सेल करते हो तो इस कैश सेल में आपके पास कैश क्या हो जाता है, रिसीव हो जाता है, और आपका जो स्टॉक है जो आपने बेचा है वो क्या हो जाता है, चला जाता है। सही है, यानी घट जाता है। सही है भाई, नीचे का मतलब पैसा आ रहा है और ऊपर का मतलब क्या हो रहा है, जा रहा है। ठीक है, तो मैंने आपसे कहा कि जब भी, भी आप कैश सेल करते हो तो आपके पास पैसा आता है और आपके पास से स्टॉक क्या होता है, चला जाता है। लेकिन जब आप क्रेडिट सेल करते हो तो उस केस में कैश तो नहीं आता, लेकिन हाँ आपका स्टॉक क्या हो जाता है, चला जाता है। लेकिन ये जो कैश है ये आपको फ्यूचर में रिसीव होगा। ये जो कैश है आपको कब रिसीव होगा, फ्यूचर में रिसीव होगा। और जिस व्यक्ति से रिसीव होगा उस व्यक्ति को हम कहेंगे डेटर।
जिस व्यक्ति से हमको क्या होगा, वो पैसा रिसीव होगा, उस व्यक्ति को हम लोग क्या कहेंगे, डेटर। क्लियर हो गया, यानी देनदार। तो अगर अब किसी ने आपसे पूछा कि डेटर क्या होता है, तो डेटर क्या होता है, इसका आंसर आपको पता चल गया। यानी जिस व्यक्ति को हम उधार में सामान बेचते हैं वही हमारा क्या कहलाता है, डेटर कहलाता है। यानी वो व्यक्ति हमको पैसा देगा, हमको यानी किसको, बिजनेस को पैसा देगा। पॉइंट क्लियर हो गया। अब आगे देखिए, अब जैसे मान लीजिए साल भर में आपने एक लाख रुपए का सामान उधार बेच दिया, ठीक है, यानी एक लाख रुपए की देनदारी आपकी बकाया है। अब मुझे एक बात बताइए आप लोग, क्या एक लाख रुपए जो आपने मार्केट में साल भर में उधार में बेचा है, क्या साल के आखिरी में हंड्रेड परसेंट रिकवरी हो जाएगी? दिल पे हाथ रख के जवाब दीजिए, क्या हंड्रेड परसेंट सभी लोग ईमानदार हैं? क्या हंड्रेड परसेंट सभी लोग हरिश्चंद्र हैं? आंसर है नहीं। कुछ लोग तो बेटा शक्ति कपूर भी तो हैं, कुछ लोग तो विजय माल्या भी हैं, है ना। पैसा लेने के बाद भाग जाएंगे, हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है सर। तो कुछ परसेंटेज आपको नहीं रिसीव होगा, तो कितना परसेंट नहीं रिसीव होगा उसी के लिए आप प्रोविजन बनाते हैं। उसी के लिए आप क्या बनाते हैं, प्रोविजन बनाते हैं कि सर दो परसेंट पैसा नहीं रिसीव होगा, चार परसेंट पैसा रिसीव नहीं होगा, या सर पाँच परसेंट दस परसेंट पैसा रिसीव नहीं होगा। ऐसा भी तो प्रोविज़न बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए? बनाना चाहिए। देखिए एक चीज़ जानिए, जब आपको पहले से ही किसी चीज़ के होने का पता चल जाए ना, और जब वो चीज़ बाद में हो जाए तो उतना दुख नहीं होता, क्योंकि आपको पता था ये होना ही है। लेकिन अगर एक्सपेक्टेशन ना हो फिर हो जाए, तब दुख तकलीफ होगी कि नहीं होगी? हंड्रेड परसेंट होगी। तो उसी दुख और तकलीफ से बचने के लिए हम लोग क्या बनाते थे, प्रोविज़न फॉर डेटर बनाते हैं, यानी कि सर इतना पैसा हमें नहीं मिलेगा। तो अगर दस लोग हैं तो दस लोग दस तरीके का अजम्पशन लेंगे कि नहीं लेंगे? अजम्पशन मतलब क्या कि भैया वो मान रहे हैं, कोई कहेगा सर दो परसेंट नहीं मिलेगा, कोई कहेगा ना सर पाँच परसेंट नहीं मिलेगा, कोई कहेगा सर दस परसेंट नहीं मिलेगा। तो देखिए बेसिक रूल सबके लिए सेम होता है, लेकिन जो अजम्पशन होता है वो डिपेंड करता है organisation to organisation. Organisation to क्या होता है आपका, ऑर्गेनाइजेशन आपका डिपेंड करता है। क्लियर हो गया? क्योंकि हर पर्सन, आपको भी पता है, जब मैं आपको लिमिटेशन पढ़ा रहा था तो लिमिटेशन में एक पॉइंट था आपका पर्सनल जजमेंट, याद है कि नहीं याद है? एक पॉइंट था आपका क्या, पर्सनल जजमेंट। तो पर्सनल जजमेंट पे ही आपका ये अजम्पशन क्या करता है, बेस करता है। फिर उसके बाद अगला पॉइंट है आपका क्या, ये, अच्छा ये अजम्पशन वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया? चलिए अब प्रिंसिपल की बात करते हैं। प्रिंसिपल मतलब क्या? सिद्धांत। देखिए एक चीज़ जानिए, बेसिक रूल और प्रिंसिपल सबके लिए सेम होता है, लेकिन अजम्पशन क्या होता है आपका? डिफरेंट डिफरेंट होता है। तो एक नंबर का सवाल यहाँ पे आ सकता है कि basic rule and assumption is same for all type of organisation. आप कहेंगे हाँ, but in case of the assumption is a differ from a different different type of the organisation. Clear हो गया बेटा? एक नंबर का ट्रू और फॉल्स यहाँ पे आ सकता है। आगे देखेंगे, फिर उसके बाद कुछ और पॉइंट इसमें लिखा है, कहता है विच एक्ट, एक मिनट, हम्म, आगे क्या कहता है? कहता है कि which act as a primary standards for the recording the business transaction and maintain the account. ये जो आपके एजम्पशंस हैं, जो आपके बेसिक रूल्स हैं, जो आपके प्रिंसिपल हैं, या जो आपके स्टैंडर्ड्स हैं, एक शब्द यहाँ पे लिखा है स्टैंडर्ड्स, ये क्या होता है अभी कुछ देर में इसके बारे में चर्चा करेंगे। ये हेल्प करते हैं बिजनेस ट्रांजैक्शन और बुक्स ऑफ अकाउंट को मेंटेन करने के लिए। ये डेफिनेशन क्लियर हो गई, और इसी डेफिनेशन से ही रिलेटेड आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव है। इसी डेफिनेशन से रिलेटेड आपका क्या है, ऑब्जेक्टिव है। देखिए आप bcom के स्टूडेंट हैं, तो bcom में लॉन्ग क्वेश्चन जितने आएँगे उससे ज़्यादा शॉर्ट क्वेश्चन के भी चांसेस रहते हैं, ये आप जानिए। आप ये मत सोचिएगा कि सर ये objective of business accounting concept क्यों पढ़ा रहे हो, डायरेक्ट स्टार्ट कर दो, डायरेक्ट स्टार्ट कर दो, ये कर दो, वो कर दो। बेटा एग्जाम में कुछ भी आ सकता है, ये आप जानिए। एग्जाम में कुछ भी आ सकता है, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। इसलिए हर एक चीज़ को हंड्रेड परसेंट आपको पढ़ना पड़ेगा। देखिए अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, कहता है कि what are the objective of the accounting concept. क्या ऑब्जेक्टिव है? पहला कहता है द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव, पढ़िए देखिए क्या लिखा है, the primary aims of accounting to maintain the uniformity and regularity in the preparation of the accounting statement. देखिए एक चीज़ जानिए, जैसे जब आप स्कूल की बात करते हैं तो स्कूल में जितने भी बच्चे रहते हैं, सौ, डेढ़ सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, सबका ड्रेस एक जैसा रहता है या अलग अलग रहता है? बताइए। अपने इंडिया की बात कर रहा हूँ, दूसरे देश की बात नहीं कर रहा। एक जैसा रहता है ना, है ना? चाहे बच्चा हो चाहे बच्ची हो, सबका एक जैसा ड्रेस रहता है। बच्चियों का एक सामान्य रहता है, बच्चों का भी एक समान रहता है। ठीक उसी प्रकार जो भी हम रूल रेगुलेशन फॉलो करते हैं, चाहे आप छोटे ऑर्गेनाइजेशन वाले हो, चाहे आप बड़े ऑर्गेनाइजेशन वाले हो, चाहे आप बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन वाले हो, सबके लिए रूल और रेगुलेशन क्या होगा बेटा? सब एक समान होगा कि नहीं होगा? फिर उसके बाद जो भी रूल और रेगुलेशन होगा सबके लिए एक समान होगा कि नहीं होगा? और ये जो रूल और रेगुलेशन जो बनाया जा रहा है ये किस लिए बनाया जा रहा है? ताकि आपका जो बुक्स ऑफ Account है, जो आपका अकाउंटिंग स्टेटमेंट है, अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक शब्द आ रहा होगा कि सर ये अकाउंटिंग स्टेटमेंट क्या कहलाता है? भाई अकाउंटिंग स्टेटमेंट का मतलब है समराइजेशन से। अकाउंटिंग स्टेटमेंट का मतलब किससे है आपके? समराइजेशन से। और अगर आपको याद हो तो समराइजेशन में तीन चीज़ों को मैंने क्लासीफाई किया था, तीन चीज़ों को मैंने इंक्लूड किया था। सबसे पहला क्या था आपका? सबसे पहला था हमारा ट्रायल बैलेंस। अगर आपने प्रीवियस का लेक्चर पढ़ा है तो आपको याद होगा, और अगर आप नहीं पढ़े हैं पढ़िए, प्लेलिस्ट बनाई गई है, ठीक है भैया, मेरे लिए थोड़ा ना बनाई गई, आपके लिए बनाई गई है। समराइजेशन पहला क्या था बेटा? ट्रायल बैलेंस। दूसरा क्या था? फाइनल Account. और फाइनल Account में दो थे, एक था ट्रेडिंग, दूसरा क्या था? पीएल, और फिर लास्ट क्या था आपका? बैलेंस शीट। तो जब भी, भी अकाउंटिंग स्टेटमेंट की बात आ जाए तो ये तीन चीज़ें आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। क्लियर हो गया भैया? फिर उसके बाद दूसरा आपका ऑब्जेक्टिव क्या कहता है? कहता है कि accounting concept act as a underlining principle that help accountant in the preparation and maintenance of the business record. यानी जो Accounting Principle है, जो अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट है, वो एक रूल की तरह काम करता है। जैसे जब आप ट्रैफिक, जैसे जैसे जब आप रोड पे चलते हो तो जब जब भी भी आ, पुलिस, देखो किनारे किनारे चौराहे पे पुलिस खड़ी रहती है कि नहीं खड़ी रहती है? क्यों खड़ी रहती है? इसलिए खड़ी रहती है कि कोई भी गलत तरीके से ड्राइव ना करे, है ना। और अगर कोई गलत तरी-, तरीके से ड्राइव करता है तो फिर उसके ऊपर फाइन लगता है कि नहीं लगता है? लगता है। तो ये जो प्रिंसिपल है ना, एक तरीके से क्या करता है, एक इंस्ट्रक्टर की तरह काम करता है, ताकि जो बुक्स ऑफ Account हैं वो अच्छे से प्रिपेयर किए जाएं। और मान लीजिए कि सर हमने कोई गलती कर दी तो, तो पहले आपको मौका दिया जाएगा कि भैया सुधर जाइए, और अगर नहीं सुधरे तो फिर बेटा फाइन का भी प्रावधान है।
और फाइन में आपको हो सकता है आपको जेल भी जाना पड़े और आपको कैश इम्प्रिजमेंट भी आपको देना पड़े, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या कहता है आपका, कहता है the aim to understand the business rule and regulation that require to be follow all type of business entity. देखो all type of business entity बता रखा है, तीन तरीके की और एंटिटी होती हैं, तीन क्या दो तरीके की होती हैं, एक प्रॉफिट मेकिंग, दूसरा क्या होती है non profit making. Profit making में भी कितने होते हैं बेटा, दो होते हैं, एक होता है ट्रेडिंग और दूसरा क्या होता है मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग के भी कितने भाग होते हैं, तीन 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 भाग होते हैं, सोल प्रोपराइटर, पार्टनरशिप और आपका क्या, और पार्ट कंपनी। क्लियर हो गया ना। आगे देखिए, all type of the business entity and hence the simplifying and detail and comparable the financial statement. यानी जो भी आप फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन देंगे वो डिटेल फॉर्म में देंगे और कंपेरेबल फॉर्म में देंगे। What is the comparable form, what is the comparable form? आपको याद हो समराइजेशन के बाद एक शब्द आया था एनालिसिस, आया था कि नहीं आया था? तो एनालिसिस ही तो कंपेरेबल फॉर्म को एक्सप्लेन करता है। बताइए एनालिसिस किसको एक्सप्लेन करता है? कंपेरेबल को ही तो एक्सप्लेन करता है। वहाँ पे हम जब दो साल, तीन साल, चार साल के ग्रोथ को देखते हैं या डिक्लाइन को देखते हैं तो वो क्या कर रहे हैं, हम कंपेरिजन ही तो कर रहे हैं। क्लियर हो गया बेटे? तो ये आपके बेसिक ऑब्जेक्टिव होते हैं अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट के। आई होप ये तीनों चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। देखो बहुत डिटेल में आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आएँ। ठीक है भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं कुछ। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब सबसे पहला हम आपको कॉन्सेप्ट, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। देखो ऐसे लिया करो, हॉरिजॉन्टल फॉर्म में लिया करो, हाँ ठीक है। अब देखो नेक्स्ट आप सबसे पहले अब हेडिंग डाल लीजिए। चलिए सबसे शुरुआत करते हैं। अब सबसे पहले बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट, पहले हेडिंग डालिए सभी लोग। There are the following type of the concept, there is the following type of the concept. Heading डाल लीजिए सभी लोग। वन बाय वन इसको हम लोग क्या करने जा रहे हैं, एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, ठीक है। अब सबसे पहला, चलिए प्रभु, अब सबसे पहला आपका कॉन्सेप्ट क्या है? देखिए सबसे पहला हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो है आपका बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या है हमारा? बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। इसको समझने के लिए हम आपको एक छोटा सा डायग्राम और छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं ताकि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। ठीक है बेटा, <clears throat> ध्यान देंगे। जैसे अच्छा एक बात आपसे लोगों से पूछें, बताइएगा, जो भी हम ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करते हैं वो हम किसका रिकॉर्ड करते हैं?
जो भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किया जाता है वो किसका रिकॉर्ड किया जाता है? आपके सामने मैं दो दो ऑप्शन दे रहा हूँ। एक ऑप्शन में आपका बिजनेस है, एक ऑप्शन में आपका बिजनेस है और एक ऑप्शन में आपका बिजनेसमैन है। ठीक है, तो जो भी हम ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं वो किसका रिकॉर्ड करते हैं, बिजनेस या बिजनेसमैन का? ऑब्वियसली सर आंसर है बिजनेस का। यानी जो आपका अकाउंटेंट होता है, बेटा ध्यान देंगे, जो आपका क्या होता है, अकाउंटेंट होता है, record all business transaction, business transaction, ठीक है, यानी उसको बिजनेसमैन के ट्रांजैक्शन से फर्क नहीं पड़ता। अब तो बिजनेस एंटिटी कहता क्या है, ध्यान से सुनिएगा बाबू, बिजनेस एंटिटी भी इसी के बारे में एक्सप्लेन करता है। बिजनेस एंटिटी कहता है कि ये जो आपका बिजनेस है या जो ये आपके क्या हैं, बिजनेसमैन हैं, both are separate, both are separate, both are separate. मतलब क्या हो गया सर, ये दोनों अलग अलग हैं। ये दोनों क्या हैं बेटा, अलग अलग हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर एक बात बताओ, बिजनेस तो स्टार्ट किया बिजनेसमैन ने, बिजनेस तो स्टार्ट किया किसने, बिजनेसमैन ने, तो हम उसके साथ ऐसी लापरवाही क्यों कर रहे हैं, हम क्यों उसके साथ सौतेलापन अपना रहे हैं? बेटा हम सौतेलापन अपना नहीं रहे हैं, हम सिर्फ और सिर्फ बिजनेस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। इसलिए प्रोटेक्ट कर रहे हैं ताकि एंड ऑफ द ईयर, ध्यान से सुनिएगा, ताकि एंड ऑफ द ईयर हमको नेट रिजल्ट के बारे में पता चल सके। इसके बारे में पता चल सके, नेट रिजल्ट के बारे में पता चल सके, और साथ ही साथ हमको नेट फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में भी क्या पता चल सके, इसके बारे में भी पता चल सके। और अगर हमने बिजनेसमैन के ट्रांजैक्शन को भी बिजनेस में अगर शामिल कर दिया, ध्यान से सुनिए, अगर मैंने बिजनेसमैन के ट्रांजैक्शन को बिजनेस में शामिल कर दिया तो बिजनेस का ना तो नेट रिजल्ट पता चलेगा आपको, ना ही आपका नेट फाइनेंशियल पोजीशन पता चलेगी। अब आप कहोगे कि सर ऐसे कैसे, एक दो ठे एग्जाम्पल दो तो समझ में आए। चलिए समझाते हैं। बेटा जी मान लीजिए इस बिजनेसमैन की एक तो छोटी सी वाइफ है, ठीक है, हाँ छोटी सी वाइफ है, और इसके छोटे छोटे दो ठे चुन्नू मुन्नू हैं, ठीक है। तो अब ये जो छोटी सी वाइफ है, अरे मतलब छोटी सी वाइफ मतलब इसकी एज कम होगी ना। अक्सर अक्सर अपने इंडिया में क्या होता है, लड़कों की एज ज़्यादा होती है, लड़कियों की एज कम रहती है, इसलिए मैंने छोटी सी कहा। हाइट का कोई मतलब नहीं, मैं सिर्फ एज को लेकर चल रहा हूँ। आप लोग भी ना क्या क्या सोच लेते हो, ठीक है। और ये हाँ, बच्चे भी छोटे से चुन्नू मुन्नू हैं। तो अब देखो ये जो छोटी सी वाइफ है ये थोड़ी खर्चीली टाइप की है। खर्चीली का टाइप का मतलब ये है हर महीने जाना है, शॉपिंग पे जाना है, मैनीक्योर ब्यूटी क्या कहते हैं, मैनीक्योर ब्यूटी केयर, पेडिक्योर, हाँ जो भी है, बाल को वो टेढ़ा मेढ़ा कराना, चेहरे चेहरे पे वो प्लास्टर क्या कहते हैं उसे, फेशियल, हाँ फेशियल कराना, हाँ? प्लास्टिक सर्जरी, <laughs> चलो ठीक है जो भी है। तो अब ये सोचो ये जो छोटी सी वाइफ है ये हर महीने कुछ नहीं तो जाकर आ, मेरे ख्याल से दो ढाई हज़ार रुपये का खर्चा करा देती होंगी, ठीक है, छोटी सी वाइफ। अब चलिए वाइफ पच्चीस सौ रुपये का महीने का खर्चा करा देती होंगी खाली अपना लाली लिपस्टिक में। और ये जो चुन्नू मुन्नू है इनका भी सामान वामान लाना है, चलिए मान लीजिए दो ढाई हज़ार, दो हज़ार रुपया इनका चुन्नू मुन्नू का खर्चा हो गया। अब घर चलाना है तो सीधी सी बात है दाल चावल गेहूं सब्जी आटा लाना पड़ेगा, इसके लिए मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये का खर्चा हो गया, ठीक है। तो अब सवाल ये उठता है ये जो वाइफ को खर्चा दिया गया या जो चुन्नू मुन्नू पे खर्चा किया गया या जो घर का खर्चा किया गया, क्या इसको हम बिजनेस का खर्चा मानेंगे? आंसर है नहीं मान सकते सर, क्योंकि ये आपका पर्सनल खर्चा है, बिजनेस का खर्चा नहीं है। अब समझ में आया? बिजनेस एक्सपेंस, ये पर्सनल एक्सपेंस है, बिजनेस एक्सपेंस नहीं है सर। सर मान लीजिए कि हम बिजनेस के पैसे में से ये खर्चा पे कर रहे हैं, मान लीजिए एक मिनट के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं है। हम क्या करेंगे कि जो इसके द्वारा पैसा लगाया गया है उस पैसे को हम क्या कहेंगे, कैपिटल कहेंगे ना। जो ओनर के द्वारा पैसा लगाया जाता है उसे हम क्या कहते हैं, कैपिटल कहते हैं। और जो पैसा बिजनेस क्या कर रहा है, ओनर को दे रहा है, मान लीजिए ये जो पच्चीस सौ, दो हज़ार, पाँच हज़ार बिजनेस के जेब से जो पैसा काटा गया है, हम उसे ओनर की क्या मान लेंगे, ड्राइंग मान लेंगे। ड्राइंग का मतलब क्या होता है बेटा, आहरण। आहरण का मतलब कि जो बिजनेसमैन का खर्चा बिजनेस ने पे किया, बिजनेसमैन का अगर कोई खर्चा किसने पे किया, बिजनेस ने पे किया, तो उसे क्या माना जाएगा, ड्राइंग माना जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। और हम क्या करेंगे, सिंपल सा इसके कैपिटल से उस ड्राइंग को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। ये तो बात समझ में आ गई इतनी। अब थोड़ी सी और बात, अब मान लीजिए कि ये जो बिजनेसमैन है अब ये गया अपने ससुराल, ठीक है। अब जब ससुराल गया तो सीधी सी बात है, अब ससुराल में दामाद को इज्जत मिलेगी कि नहीं मिलेगी? ऑब्वियसली मिलेगी। इज्जत का मतलब क्या है? पैसा ना। इज्जत आजकल तो पैसे से कंपेयर की जा रही है। अब बाकायदे इसके सास ससुर ने इसको कुछ नहीं तो पाँच हज़ार रुपया खट दे दे दिया। ऐसे ना, ऐसे ना कहो बेटा, इससे ज़्यादा मैं लेके आता हूँ, ठीक है। एक चीज़ जान लीजिए, कितना साल हो गया मुझे, चार पाँच साल हो गया, पाँच साल में दो बार गया हूँ खाली, और इससे, इससे ज़्यादा पाया हूँ। तो बेटा बार देखो, बार बार जाओगे तो इज्जत नहीं मिलेगी, बार बार नहीं जाना है, दो तीन साल में एक दो बार चले जाओ, ठीक है। चलिए खैर, तो ये जो पैसा मिला है मान लीजिए, क्या ये बिजनेस की इनकम है या बिजनेसमैन की? ये बिजनेस की इनकम है या बिजनेसमैन की इनकम है? बिजनेस की इनकम तो बिल्कुल नहीं है सर, तो क्या आप उसको शामिल करोगे? आंसर है नहीं सर। पॉइंट अब क्लियर हो गया। तो ये जो कॉन्सेप्ट है business and businessman both are at separate, ये किसके द्वारा बताया गया है बेटा? बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट के द्वारा बताया गया है। किसके द्वारा बताया गया है? बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट या बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल के द्वारा क्या किया गया है, बताया गया है। आप एक लाइन में याद रखने के लिए लिख लीजिए, business and businessman both are a separate as per business entity concept. बस ये लाइन लिख लीजिए, business and businessman both are a separate as per business entity concept. चलिए आइए आगे देखते हैं। <clears throat> अब इसको पढ़ते हैं फटाफट। देखिए क्या कहता है। अब इसमें वही चीज़ों को इलोबरेट किया गया है, उन्हीं चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है। पढ़िए ज़रा, देखिए कहता है कि this concept assume that organisation and the business owner are two independent entity, दो अलग अलग एंटिटी हैं। Hence business transaction translation and business translation. बेटा आप इसके जगह ट्रांजैक्शन लिख लीजिएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है। क्या लिखेंगे यहाँ पे? ट्रांजैक्शन। देखो जैसा है वैसा आपको अपनी अपनी कॉपी में उतार देना है, इसमें कुछ भी आपको काटना पीटना नहीं है, क्योंकि बहुत शॉर्ट में मैंने ये सारी चीज़ें लिखी हैं, बहुत शॉर्ट में ये चीज़ें लिखी हैं आप लोगों के लिए। क्लियर हो गया? तो कुछ इसमें काटने पीटने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर ये दो नंबर में आए तो इतना तो लिखना ही लिखना है। क्लियर हो गया? चलो आगे देखो। <clears throat> कहता है Of it owner are different. ठीक है, for example when the business owner invest his money in the business, it is a record as a liability of the business to the owner. यानी यहाँ पे बात किसकी की जा रही है? कैपिटल की बात की जा रही है। यहाँ पे बात किसकी की जा रही है? कैपिटल की। अगर आपको याद हो, कभी आप लोगों ने जीवन में बैलेंस शीट बनाई हो या देखी हो, तो आपने देखा होगा कि जो लाइबिलिटी साइड होती है, क्या होती है? लाइबिलिटी साइड, उसमें हम कैपिटल को दिखाते हैं, याद है ना? और आपको भी पता है लाइबिलिटी का मतलब क्या होता है? Obligation, obligation to pay. Obligation का मतलब क्या होता है? टू पे। तो भाई सीधी सी बात है, बिजनेस की लाइबिलिटी है ये। और ये बिजनेस की कौन सी लाइबिलिटी है जानते हो? इस बिजनेस की लाइबिलिटी का नाम होता है इंटरनल लाइबिलिटी। नाम क्या होता है बेटा इसका? इंटरनल लाइबिलिटी। ठीक है बेटा, इन शब्द को याद रखिएगा क्योंकि आगे जब हम आपको फंडामेंटल समझाएंगे, अगर आपको याद हो तो जब मैं आपको फंडामेंटल पढ़ा रहा था चैप्टर वन में, तो आपको मैंने तीन चीज़ें पढ़ाई थी, एसेट्स, कैपिटल और लाइबिलिटी। और फिर मैंने कहा था इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे कहाँ पे, जब आपको जर्नल एंट्री पढ़ाई जाएगी। तो जर्नल एंट्री में जब हम क्लासिफिकेशन सीखेंगे तो लाइबिलिटी की क्लासिफिकेशन को हम दो भागों में सीखेंगे, एक इंटरनल लाइबिलिटी और एक आपकी क्या, एक्सटर्नल लाइबिलिटी। तो इंटरनल लाइबिलिटी को हम लोग नाम क्या देते हैं आपका, कैपिटल का नाम देते हैं। क्लियर हो गया? आगे देखिए क्या लिखा है इसमें, कहता है similarly when the owner take away from the business, क्या लिखा है, जब एक ओनर बिजनेस से कुछ लेकर जाता है, चाहे वो कैश हो चाहे वो गुड्स हो, for his a personal use, it is not treated as a business expense. Thus the accounting transaction are recorded in the books of the account from the organization point of view, not the personal owning of the business. Clear हो गया? तो ये चीज़ें जो मैंने अभी आपको बताई हैं सेम टू सेम आपकी यहाँ पे क्या की गई हैं, लिखी गई हैं। अगर ओनर बिजनेस से कुछ भी लेकर जाता है, चाहे वो कैश लेकर जाए, चाहे वो गुड्स लेकर जाए, चाहे वो एसेट्स लेकर जाए, उस, उसे हम क्या नाम देंगे आपका, ड्राइंग का ही नाम देंगे। क्या नाम देंगे बेटा उसे? ड्राइंग का नाम देंगे। पॉइंट क्लियर हो गया, समझ में आ गया? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, एग्जाम्पल यहाँ पे दे रखा है, आइए एग्जाम्पल भी देख लेते हैं जल्दी से। एग्जाम्पल क्या कहता है कि सपोज करिए कि मिस्टर बिरला स्टार्ट इन्वेस्ट किया इन्होंने कितना, एक लाख रुपया इन्होंने इन्वेस्ट किया। तो अगर एक लाख रुपया इन्होंने इन्वेस्ट किया तो सीधी सी बात है ये इनकी क्या बन गई, कैपिटल बन गई कि नहीं बन गई। फिर कहता है ही परचेज गुड्स, कितना रुपया, पचास हज़ार।
ठीक है, फर्नीचर कितना? चालीस हज़ार। प्लांट मशीनरी कितना? दस हज़ार। फिर कहता है two thousand remain in the hand, two thousand remain in the hand. फिर उसके बाद कहता है कि these assets of the business and not the business owner, मतलब ये जो एक लाख है, अगर मैं इसके इन्वेस्टमेंट की बात करूं, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको एक शब्द बताया था अकाउंटिंग इक्वेशन, याद आया किसी को? अकाउंटिंग इक्वेशन, जिसमें मैंने आपको तीन बेसिक फॉर्मूले बताए थे, तीन बेसिक फॉर्मूले बताए थे। क्या फॉर्मूला था? Assets is equal to capital plus liability, ये आपका बेसिक फॉर्मूला है और इसी फॉर्मूले से बाकी दो फॉर्मूले हैं। तो इसी के, इसी को थोड़ा सा आप क्लासीफाई कर देते हैं, इसी को थोड़ा सा क्या कर देते हैं, क्लासीफाई। अब देखिए, पहला आपने क्या किया कि बिजनेस में पैसा लगाया, तो बिजनेस में अगर आपने पैसा लगाया तो आपकी क्या बढ़ गई बेटा, कैपिटल बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई? और कैपिटल कितने रुपए से बढ़ गई? एक लाख रुपए से। अब ये एक लाख किसका है, ओनर का है या बिजनेस का है? बिजनेस का है। अब उस एक लाख से वो क्या कर रहा है वो बिजनेस जाने ना। अब बिजनेस ने क्या किया है उसका, देखो ध्यान से समझो चीज़ों को बेटा, ध्यान से समझो, क्योंकि देखो ये चीज़ें बार बार आपको नहीं समझाई जाएंगी और अगर आपने एक बार में इसको समझा तो फिर ये ज़िंदगी भर याद रहेंगी। ठीक है, पता है मस्ती करने का मन कर रहा है, मजाक करने का मन कर रहा है, लेकिन आधा घंटा बात करो, हम भी करेंगे आपके साथ मस्ती मजाक, लेकिन अभी सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करो अपनी पढ़ाई में बेटा, जान लीजिए। अगली बार जैसे अभी आपको टेस्ट रिजल्ट आपने देखा होगा, सानिया का कितना आया था, आ, कितना आया था, अट्ठाईस, अट्ठाईस आया था तीस नंबर में से, दो नंबर मैंने जानबूझ के काटे थे, राइटिंग की वजह से काटे थे, ठीक है। और फिर दीपा का आया था आपका ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव, इनका भी मैंने राइटिंग पे ही काटा था। फिर उसके बाद और किसका था आपका, प्रियांशु, प्रियांशु का भी ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आया था, राइटिंग पे भी काटा था। देखो एक चीज़ जानो, दो नंबर, ढाई नंबर, अगर डेढ़ नंबर अगर कट रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी नॉलेज अच्छी नहीं है, आपकी नॉलेज बहुत अच्छी है। बस ये है कि मैं आप लोगों को सक्सेस आपके सर पे नहीं चढ़ने देना चाहता कि तीस में से तीस पा गए अब तो निश्चिंत हो जाएंगे। आप मजबूर कर दो मुझे कि मैं आपको तीस में से तीस दे दूं, और मजबूर करने का सिर्फ एक ही तरीका होता है कि आपका जो बेसिक आंसर है, जो कॉन्सेप्ट है, इतना क्लियर होना चाहिए, इतना प्रेजेंटेशन क्लियर होनी चाहिए कि मुझे मजबूरी में तीस में से तीस देना पड़ जाए। ये आप जानिए, ठीक है बेटा। तो इसको अपना कॉन्सेप्ट और प्रेजेंटेशन मजबूत करने के लिए आपको हंड्रेड परसेंट आपको अटेंडेंस देनी पड़ेगी अपनी क्लास में, अपनी रिवीजन में, अपने नोट्स में, तब जाके आपके नंबर अच्छे आएंगे। नहीं तो फिर चीटिंग करके तो आते ही नंबर, उसमें कोई दिक्कत थोड़ो ना है। ठीक है भैया, <clears throat> चलिए ध्यान देंगे।
देखो बेटा, अब ये एक लाख किसका है? एक लाख किसका है? सर बिजनेस का है। तो बिजनेस इस पैसे का क्या क्या कर रहा है? देखो इसने कहा कि सर इस पैसे से हमने गुड्स खरीद लिया, और गुड्स कितने का खरीद लिया? पचास हज़ार का। गुड्स कितने का खरीद लिया? पचास हज़ार का। सर हमने इसी पैसे से फर्नीचर भी खरीद लिया। कितने का फर्नीचर खरीद लिया बेटा? चालीस हज़ार का। फिर कहता है कि सर इसी पैसे से हमने प्लांट और मशीनरी भी खरीद ली। कितनी की बेटा? दस हज़ार रुपये की मशीन भी खरीद ली, और दो हज़ार रुपया हमारे पास अभी भी बचा है। तो ज़रा चेक करो क्या एक लाख पहुंचे कि नहीं पहुंचे हम लोग, चेक करिए ज़रा। पचास कितना हो गया? नब्बे पहुंच गए। तो इस, तो इसका मतलब कुछ लोचा है इसमें। ना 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 ना, कोई लोचा नहीं है। कारण क्या है कि देखिए एक चीज़ जानिए, मैंने आपको क्या बताया था कि ट्रांजैक्शन कैश भी होता है और ट्रांजैक्शन क्या हो सकता है, क्रेडिट भी हो सकता है। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आप कह रहे हो सर दो हज़ार कहीं निकल गया हमारा, ज़्यादा हो गया, तो ठीक है ना, आपकी लाइबिलिटी बढ़ी होगी ना भाई साहब, आपकी क्या बढ़ी होगी? लाइबिलिटी बढ़ी होगी। और लाइबिलिटी में कितना? दो हज़ार। अभी तो आप यहाँ पे एक लाख दो हज़ार चेक कर रहे हो, और यहाँ पे भी टोटल बैलेंस कितना आ रहा है? एक लाख दो हज़ार। समझ में आया कि नहीं आया? अब इसको समझने के लिए मैं आपको एक छोटा सा रूल बताता हूँ, थो-, छोटा सा ट्रिक बताता हूँ, इसको आप लोग ज़रूर अपनी कॉपी में नोट करना बेटे। जब आपकी एसेट्स बढ़ेगी, ध्यान से सुनना, पहले सुन लो फिर लिखना। जब आपकी एसेट्स बढ़ेगी तो आपका कैपिटल या लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ जरूर बढ़ेगा। जब आपकी, क्या बोला मैंने, एसेट्स बढ़ेगी तो आपका कैपिटल और लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ जरूर बढ़ेगा। क्लियर हो गया? और उसी के अपोजिट जब आपकी एसेट्स घटेगी तो आपका कैपिटल या लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ तो जरूर घटेगा। ठीक है। और एक तीसरा कॉन्सेप्ट, एक ही समय में अगर एसेट्स बढ़ रही है और एक ही समय में एसेट्स क्या हो रही है, घट रही है, तो आपके कैपिटल और लाइबिलिटी पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये तीन बेसिक चीजें आप अपने दिमाग में सेव कर लीजिए, कंट्रोल एस कर लीजिए। ठीक है बेटा। एसेट्स बढ़ेगी तो कैश और कैपिट-, कैपिटल और लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ बढ़ेगा। एसेट्स घटेगी तो कैपिटल और लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ क्या होगा, घटेगा। और एक ही समय में अगर कैश और लाइबिलिटी, कैश और माफ करिएगा एसेट्स बढ़ भी रही है और क्या हो रही है, घट भी रही है, तो आपके कैपिटल और लाइबिलिटी में से क्या होगा, आपका कुछ भी चेंज नहीं होगा। क्लियर हो गया पॉइंट? ये, ये पॉइंट क्लियर हो गया? ठीक। <clears throat> चलो आगे देखते हैं।
देखो अब आगे क्या कह रहा है, आगे क्या कह रहा है, कहता है कि नाउ सपोज करो कि पाँच हज़ार आपने कैश और गुड्स, कैश में से या गुड्स में से आपने विड्रॉ कर लिया, कैश या गुड्स में से आपने क्या कर लिया, विड्रॉ कर लिया। तो नया इक्वेशन बताओ, बताओ नया इक्वेशन क्या बनेगा। आपने कैश या गुड्स में से विड्रॉ कर लिया पाँच हज़ार, चलो कैश में से विड्रॉ कर लिया पाँच हज़ार, तो नया इक्वेशन बताओ। मैं बताऊं, देखो मान लीजिए गुड्स तो सेम ही रहेगा, कितना पचास हज़ार, फर्नीचर भी क्या रहेगा आपका सेम ही रहेगा, प्लांट मशीनरी भी क्या रहेगी बेटा सेम ही रहेगी। आपने क्या निकाला था गुड्स, कैश तो है ही नहीं ना, चलो गुड्स, गुड्स निकालो, गुड्स निकालो। तो गुड्स यहाँ पे कितना हो जाएगा, अगर पाँच हज़ार निकालोगे तो ये कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस हज़ार हो जाएगा। कितना हो जाएगा भैया पैंतालीस हज़ार। फर्नीचर चालीस हज़ार रहेगा, प्लांट दस हज़ार रहेगा, प्लांट क्या रहेगा दस हज़ार रहेगा, कैश कितना रहेगा दो हज़ार। और इधर जो आपका कैपिटल है ना, इस कैपिटल से क्योंकि ड्राइंग हुआ है ना, तो वो ड्राइंग भी क्या कर देंगे हम, माइनस कर देंगे, और यहाँ पे कैपिटल आपकी कितनी आ जाएगी नाइन्टी फाइव थाउजेंड, और लाइबिलिटी अभी भी कितनी रखेंगे दो हज़ार। तो अभी भी चेक करो इक्वेशन आपका बराबर ही आ रहा है, यानी एसेट्स बराबर कैपिटल प्लस लाइबिलिटी अभी भी क्या है बराबर ही है। पॉइंट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया है? क्या नहीं क्लियर हुआ बताइए, क्या <clears throat> ध्यान से समझो। पहला वाला इक्वेशन क्या है, पहला वाला इक्वेशन समझ में आया कि नहीं आप लोगों को? पहला आ गया। क्वेश्चन क्या कहता है कि पाँच हज़ार रुपया आपने निकाल लिया बिजनेस से, किसने निकाला, ओनर ने निकाला। तो मैंने आपसे क्या कहा था कि अगर ओनर पैसा निकालता है तो वो आपकी ड्राइंग कहलाती है। और मैंने अभी अभी एक चीज़ बताई, क्या एसेट्स अगर घटी तो कैपिटल और लाइबिलिटी में से कुछ ना कुछ तो घटेगा। तो आपने अपनी एसेट्स घटाई कौन सी, गुड्स वाली एसेट्स घटी कि नहीं घटी, और कैपिटल भी तो ऑटोमेटिक घटेगा कि नहीं घटेगा, क्यों? क्योंकि किस नाम से घटेगा वो, ड्राइंग के नाम से घटेगा। किस नाम से घटेगा आपका, ड्राइंग के नाम से घटेगा। बताओ कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब अब आ गया, बस यही चीज़ें हैं। ठीक है बेटा, चलो फिर अब नेक्स्ट है आपका अक्रूवल कॉन्सेप्ट। अब ये जो नेक्स्ट है अक्रूवल कॉन्सेप्ट, ये हम आज की क्लास में नहीं, कल की क्लास में देखेंगे। बाकी आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। कैसी लगी आज की क्लास, इसके बारे में आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए। कोई भी चीज़ अगर आपको ना समझ में आए तो नीचे जो हमारा नंबर दिया रहता है, आपका फ्लैश होता रहता है, उस नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारी ऑफलाइन क्लास को ज्वाइन करने के लिए इसी नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी जो ऑफलाइन क्लास है वो आपकी सुल्तानपुर सेंटर पे चलती हैं, दीवानी चौराहा के पास अकाउंटिंग गुरु इंस्टीट्यूट है। आप वहाँ पे आएँ, विज़िट करें या फिर कॉल करें, अपनी आ, क्लास में अपनी आ, सीट को रिज़र्व करें। ठीक है, ख्याल रखिए आप सभी अपना, मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भोलेनाथ।